सुप्रभातम, नमो नमः। Welcome to S R P S online classes. हम पाठ पढ़ने से पहले कुछ हमारे जीवन की महत्वपूर्ण बातें हैं, जो हमारे जीवन में काम आने वाली बातें हैं, हम उनको एक श्लोक के माध्यम से पढ़ लेते हैं। रूप यौवन संपन्ना विशाल कुल संभवा, विद्याहीना न शोभन्ते निर्गंधा इव किंचुका। श्लोक को फिर देखेंगे। रूप यौवन संपन्ना विशाल कुल संभवा, विद्याहीना न शोभन्ते निर्गंधा इव किंचुका। अर्थात इसका अर्थ यह है कि जो व्यक्ति सुंदर रूप संपन्न है, जो युवा यानी यौवन संपन्न है, जो युवा है, और जिसने विशाल कुल में यानी जो हर तरह से संपन्न परिवार में उसमें जन्म लिया हो, लेकिन यदि वह विद्याहीन है यानी वह विद्या से विहीन है, उसमें विद्या नहीं है, अर्थात उसमें कोई गुण नहीं है, तो वह इस संसार में सुगंध रहित टेसु, टेसु का टेसु का जो एक फूल होता है, टेसु यानी पलाश, पलाश या ढाक का पौधा, जिसका फूल जिस उसका फूल जिसका गहरा रंग लाल, जिसका गहरा लाल रंग होता है, के फूल के समान शोभा पाते हैं। यानी इस संसार में जो व्यक्ति सुंदर भी है, रूपवान भी है, उसने अच्छे कुल में जन्म भी लिया है, अच्छे परिवार में से जन्म भी लिया है, लेकिन जो विद्या से विहीन है, उसमें कोई गुण नहीं है, वह इस संसार में टेसू के फूल के समान शोभा नहीं देता है। अर्थात हमारे हमें हमारे जीवन में निरंतर नए ज्ञान प्राप्त करते रहना चाहिए, क्योंकि व्यक्ति की पहचान उसके ज्ञान से होती है, उसके गुणों से होती है, बल्कि सुंदरता से नहीं। अगला जो श्लोक है वह है क्षणशः कणशश्चैव विद्यामर्थं च साधयेत्, क्षणे नष्टे कुतो विद्या कणे नष्टे कुतो धनम। एक बार फिर श्लोक देखेंगे। क्षणशः कणशश्चैव विद्यामर्थं च साधयेत्, क्षणे नष्टे कुतो विद्या कणे नष्टे च कुतो धनम। अर्थात मानव जीवन, व्यक्ति को मानव जीवन का प्रत्येक पल, व्यक्ति के मानव जीवन का प्रत्येक पल, प्रत्येक क्षण मूल्यवान है, यानी बहुमूल्य है। मानव को जीवन का एक एक क्षण गंवाए बिना विद्या प्राप्त करनी चाहती रहनी चाहिए। हमें हमेशा विद्या प्राप्त करनी चाहिए, हमें हमारे ज्ञान को बढ़ाते रहना चाहिए, ज्ञान प्राप्त करते रहना चाहिए, हमारे नॉलेज को गेन करता रहना चाहिए। और एक एक कण यानी एक एक रुपया बचा करके, एक एक रुपया बचा करके धन इकट्ठा करना चाहिए, क्योंकि क्षण गंवाने वाले व्यक्ति को विद्या कहाँ प्राप्त होती है? क्षण गंवाने वाले व्यक्ति को सही टाइम निकलने के बाद आदमी को विद्या प्राप्त नहीं हो सकती। और कण यानी रुपए कण को महत्व यानी रुपए को महत्वहीन समझने वाले व्यक्ति को भी धन प्राप्त नहीं हो सकता, यानी वह धन संग्रह नहीं कर सकता क्योंकि वह उसका महत्व नहीं समझ सकता। पाठ तेरह, वाटिका। वाटिका नहीं होता है फुलवारी। इयम एका वाटिका अस्ति, यह एक फुलवारी है। अत्र सुरभितानि पुष्पाणि सन्ति, यहाँ सुगंधित फूल हैं। सुंदराः खगाः च कूजन्ति, और यहाँ अनेक पक्षी कूज रहे हैं। इयं शोभना वाटिका अस्ति, यह सुंदर फुलवारी है। तत्र एकः सरोवरः अस्ति, वहाँ एक सरोवर है। सरोवर होता है तालाब। वहाँ एक सरोवर है, वहाँ एक तालाब है। तत्र एकं श्वेतं कमलं विकसति, वहाँ एक सफ़ेद कमल खिल रहा है। चंचलाः मीनाः तरन्ति, चंचल मछलियाँ तैर रही हैं। एतौ हंसौ तरतः, ये दो हंस तैर रहे हैं। तत्र के कूर्दन्ति, वहाँ कौन कूद रहे हैं। तत्र मंडूकाः कूर्दन्ति, वहाँ मेंढक कूद रहे हैं। अत्र अनेकाः जनाः तिष्ठन्ति, यहाँ अनेक लोग हैं। सः कः, वह कौन है। सः विनोद कुमारः अस्ति, वह विनोद कुमार है। सः किं करोति, वह क्या कर रहे हैं। सः भ्रमति, वह घूम रहे हैं। इमाः सीता गीता राधा च सन्ति, ये सब सीता गीता और राधा हैं। सीता गीता च गायतः, सीता और गीता गा रही हैं। राधा धावती, राधा दौड़ रही हैं। अत्र इमौ बालकौ किं कुरुतः, यहाँ ये दोनों बालक क्या कर रहे हैं? अत्र इमौ बालकौ खेलतः। यहाँ ये दोनों बालक खेल रहे हैं। ते मित्रे स्तः, वे दोनों मित्र हैं। इयं वाटिका मनोहरा सन्ति। यह एक सुंदर मन को हरने वाली फुलवारी है। एक बार फिर देखें इसको। वाटिका वाटिका नहीं होता फुलवारी, इसको हम इंग्लिश में कहते हैं गार्डन। इयम यानी यह, इयम यानी यह, एक यानी एक, वाटिका यानी फुलवारी अस्ति यानी है, यह एक वाट, यह एक फुलवारी है। अत्र यानी यहाँ पर, सुरभितानि यानी सुगंधित, सुरभितानि यानी सुगंधित, पुष्पाणि यानी फूल, बहुत सारे फूल, संत यानी हैं, यहाँ पर बहुत सारे सुगंधित फूल हैं। सुंदराः खगाः च कूजन्ति, सुंदर यानी सुंदर पक्षी, सुंदर खगा यानी पक्षी, च यानी और, कूजन्ति यानी बोल रहे हैं, और यहाँ पर सुंदर पक्षी आवाज कर रहे हैं, कूज रहे हैं। इयम यानी यह, इयम शोभना वाटिका अस्ति, इयम यानी यह, शोभना यानी सुंदर, वाटिका यानी फुलवारी, अस्ति यानी यह, यह एक सुंदर वाटिका है, सुंदर फुलवारी है। तत्र एकः सरोवरः अस्ति, तत्र यानी वहां पर, वहां एक यानी एक, सरोवर यानी तालाब, अस्ति यानी है, वहां एक तालाब है। तत्र यानी वहां पर, एकम यानी एक, श्वेतम यानी श्वेत सफेद, कमल यानी कमल, विकसित यानी खिलता है, वहां एक सफेद कमल खिल रहा है। चंचलाः मीनाः तरन्ति, चंचला यानी होता है चंचल, मीना यानी मछलियां, तरंती यानी तैर रही हैं, चंचल मछलियां तैर रही हैं। एतौ हंसौ तरतः, एतौ यानी ये दो, हंस यानी हंस, यानी ये दो हंस, तरत यानी तैर रहे हैं। तत्र यानी वहां पर, के यानी कौन, कूदंती यानी कूद रहे हैं, वहां पर कौन कूद रहे हैं। तत्र मंडुकाः कूदन्ति, वहां पर मेंढक कूद रहे हैं। अत्र अनेकाः जनाः तिष्ठन्ति, अत्र यानी वहां पर, अनेका यानी अनेक, जना यानी लोग, तिष्ठन्ति यानी हैं। सह कह, स यानी वह, कह यानी कौन, वह कौन है। सह यानी वह, विनोद कुमार, विनोद कुमार अस्ति यानी है, वह विनोद कुमार हैं। सह किम करोति, स यानी वह, किम यानी क्या, करोति यानी कर रहे हैं, वह क्या कर रहे हैं। सह सह भ्रमति, स यानी वह, भ्रमति यानी घूम रहे हैं, वह घूम रहे हैं। इमाः सीता गीता राधा च सन्ति, इमा यानी इमः यानी ये दोनों, इमा यानी ये सब, सीता, गीता और राधा हैं, च यानी और, यानी ये सब सीता, गीता और राधा हैं। सीता, गीता च गायतः, सीता, गीता और गा रही, यानी सीता गीता सीता और गीता गा रही हैं। राधा धावती राधा धावती धावती यानी दौड़ रही हैं, राधा दौड़ रही हैं। अत्र यानी अत्र इमौ बालकौ किम कुरुतः, अत्र यानी यहाँ पर इमौ यानी ये दोनों बालक यानी बालक की मैंने क्या कुरुत यानी कर रहे हैं, यहाँ पर ये दोनों बालक क्या कर रहे हैं। अत्र इमौ बालकौ खेलतः, अत्र यानी यहाँ पर इमौ यानी ये दोनों बालक यानी बालक खेलते यानी खेल रहे हैं, यहाँ पर ये दोनों बालक खेल रहे हैं। ते मित्रे स्तः, ते यानी वे दोनों, मित्र यानी फ्रेंड या दोस्त, यानी हैं, वे दोनों मित्र हैं, वे दोनों दोस्त हैं। इयम वाटिका मनोहरा अस्ति, इयम यानी यह वाटिका यानी फुलवारी, मनोहरा यानी मन को हरने वाली, जो हमारे मन को अच्छे लगे वो अस्ति यानी है। यह एक यह एक सुंदर मन को हरने वाली वाटिका है। कुछ शब्दार्थ हैं। एका यानी एक, ये एका शब्द स्त्रीलिंग में होता है, चूंकि आकारांत स्त्रीलिंग शब्द आकारांत होते हैं इसलिए एक के पीछे आ की मात्रा लगाई तो एक का यानी स्त्रीलिंग शब्द। अत्र यानी यहाँ पर या यहाँ, इधर, कूजंती यानी कूज रहे हैं या बोल रहे हैं, तत्र यानी वहां पर, एक यानी एक, एक पुल्लिंग शब्दों के अंत में विसर्ग लगता है तो यहाँ पर एक के शब्द विसर्ग लगा तो ये भी पुल्लिंग शब्द हुआ। एक यानी एक, सरोवर यानी तालाब, एकम यानी एक, यानी चूंकि नपुंसकलिंग में एक शब्द के पीछे आधा म लगता है तो एकम, एकम यानी भी एक, तिष्ठन्ति यानी हैं या बैठे हुए हैं, कि यानी क्या। चूंकि संज्ञा, चूंकि संख्यावाचक शब्द भी संख्यावाची विशेषण होते हैं, इसलिए है ये जो संख्यावाची शब्द होते हैं ये भी पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग के अनुसार अपने शब्द अपने रूप बदलते हैं।